Uttar Pradesh में कल पूर्वांचल की जमीन पर दंगल है। पूर्वांचल की तेरह लोकसभा सीटों पर कल मतदान है और वही वहीं से आम चुनाव के मतदान की प्रक्रिया का समापन हो जाएगा। देश भर में कल सत्तावन सीटों पर वोट डाला जाएगा और उत्तर प्रदेश में उसमें से तेरह सीटें उत्तर प्रदेश की शामिल हैं। पूर्वांचल का रण उत्तर प्रदेश के बाकी हिस्सों के रण से अलग है। एक तो इस नाते अलग, खुद प्रधानमंत्री वहां से उम्मीदवार हैं काशी से, और दूसरा वहां की सियासी जमीन थोड़ी अलहदा मिजाज की है, अलग मिजाज की है उत्तर प्रदेश में। वहां जातियों का बोलबाला है, वहां हिंदू और मुसलमान का फंडा भी काफी तीखा है। वहां काशी भी है, बाबा विश्वनाथ भी हैं, वहां गोरखधाम भी है। तो कुल मिला के तस्वीर ये कि पूर्वांचल का मसला थोड़ा गंभीर होता है हमेशा से, और पूर्वांचल का मिजाज भी उत्तर प्रदेश में बाकी इलाकों से अलग है। पूर्वांचल के लोगों का मिजाज आप ऐसे समझ लीजिए कि बलिया का एक नाम ही है बागी बलिया, एक लोक प्रचलित नाम है बागी बलिया। तो इससे आप पूर्वांचल के तेवर और मिजाज का अंदाज लगाइए। बगावत और तीखापन पूर्वांचल की अपनी थाती है। उसी पूर्वांचल में योगी आदित्यनाथ भी हैं, उसी पूर्वांचल में प्रधानमंत्री भी चुनाव लड़ने आए हैं, और उसी पूर्वांचल में जहां कल वोट होगा, भाजपा के तीन सहयोगी दल और तीनों के अध्यक्ष ओबीसी के बड़े चेहरे, निषाद पार्टी के संजय निषाद, अपना दल की अनुप्रिया पटेल और राज ओम प्रकाश राजभर, तीनों ओबीसी, तीनों भाजपा के सहयोगी दल, तीनों इम्तिहान में इस चरण में, सातवें चरण में। akhilesh yadav ने भी यहां पसीना बहाया है, राहुल गांधी भी यहां आए हैं, अखिलेश और राहुल ने यहां साथ साथ सभाएं भी की हैं, प्रियंका गांधी और डिंपल यादव ने यहां साथ साथ रोड शो किया है। भाजपा की ओर से भी कोई ही शायद ऐसा बड़ा नेता बचा हो जो पूर्वांचल की जमीन पर नहीं आया हो। हां, ये जरूर है कि प्रधानमंत्री काशी में रोड शो करने के बाद फिर नहीं आए। पहले ऐसी चर्चा थी कि शायद अंतिम दिनों में प्रधानमंत्री काशी आए, मत जब मत चुनाव प्रचार के समापन से पहले एक दिन के लिए, लेकिन फिर वो संभावना निरस्त हुई और प्रधानमंत्री ने कन्याकुमारी में ध्यान करने का फैसला किया काशी आने के बजाय। काशी के लिए नरेंद्र मोदी ने कल एक संदेश जारी किया था कि मतदान केंद्रों पर वही उत्साह दिखना चाहिए जो रोड शो के दिन दिखा था काशी में। तो कुल मिला के अब ये मानकर चलिए कि अंतिम रण है उत्तर प्रदेश में, देश में भी और उत्तर प्रदेश में भी, और इस अंतिम रण में बाजी कौन जीतेगा। पिछली बार इन तेरह में से ग्यारह सीटें भाजपा के पास थीं। भाजपा चाहेगी तो अब तेरह की तेरह आए और इंडिया गठबंधन चाहेगा कि हम भाजपा के विजय रथ को यहां रोक लें। मायावती चाहेंगी कि उन्नीस में उनकी भी यहाँ ठीक ठाक बोहनी हुई थी, उनकी पार्टी की भी, तो इस बार फिर उनको कुछ हासिल हो जाए। लेकिन असल में होगा क्या, तस्वीर क्या है, संदेश क्या है, आज शाम को पाँच बजे इन्हीं पर चर्चा करेंगे। रहिएगा मेरे साथ। पूर्वांचल का रण विकट और बड़ा। धन्यवाद।